हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे KHT vs SYL के बीच जो मैच होने वाला है यहाँ पे Bangladesh Premier League T20 का इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की चार टीम प्लस आपको बाई की पिक्स प्लस आपको weather news plus pitch report और सारी चीज़ें कंफर्म जो भी चीज़ें होंगी वो सारी डिस्कस करने वाले हैं। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पर नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारे टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम की जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। और ध्यान रखना कि आपका, आपको टेलीग्राम चैनल सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करते हो तो आप किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। सही चैनल के साथ जुड़ने का सिर्फ एक ही तरीका है कि आप लिंक के थ्रू ही ज्वाइन करो जो वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। बाई की पिक्स इस मैच में जो रहने वाली है मेरे अकॉर्डिंग ये रहेंगे, इसको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा वीडियो के एंड में, तो इन्वेस्टमेंट से पहले वो पार्ट जरूर देख लेना। बाकी जो नए यूजर्स हैं जिनको नहीं पता बाई की पिक है क्या, तो ऊपर यहाँ पे आपको व्हाइट कलर का टैग दिखाई दे रहा होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे एक वीडियो नीचे ओपन हो जाएगी। उस वीडियो पे क्लिक करके उस वीडियो को पूरा देख लेना, आपको समझ आ जाएगा बाई की पिक्स है क्या। तो फिलहाल इस पार्ट को मैं आपके साथ वीडियो के एंड में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। देखो, सबसे बड़ी बात यह है कि जो वेन्यू है वो चेंज हो गया वापस, जो जिसमें स्टार्टिंग के मैचेस हुए थे और फिर बाद में हुए थे चट्टागांव ग्राम में, बाकी फिर वापस वापस जो पहले जहाँ स्टार्ट मैचेस हुए थे, स्टार्टिंग के मैचेस हुए थे यहाँ पे शेरे बांग्ला नेशनल स्टेडियम ढाका के, तो सेम ग्राउंड पे मैच होने वाले हैं। और ध्यान रखना कि अगर आपने कंपेयर किया होगा कि शेरे बांग्ला नेशनल स्टेडियम और चट्टागांव के ग्राउंड में, तो आपको एक चीज़ ज़रूर देखने को मिली होगी कि शेरे बांग्ला नेशनल स्टेडियम में उतना स्कोर ज़्यादा नहीं बन रहा था जितना आ, कि चट्टागांव में बन रहा था। तो चट्टागांव में कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो फिर भी बैटिंग के लिए एक फेवरेबल पिच थी, बट अगर शेरे बांग्ला नेशनल स्टेडियम में देखा जाए तो कहीं ना कहीं बैटिंग के लिए उतनी फेवरेबल पिच नहीं है, कहीं ना कहीं बॉलर का थोड़ा बहुत डोमिनेंस रहा है वो अभी स्पेशल मॉर्निंग वाले मैचेस में। तो ध्यान रखना मॉर्निंग वाले मैचेस में शेरे बांग्ला नेशनल स्टेडियम में कहीं ना कहीं एक लो स्कोरिंग मैच रहा है, तो शायद आज वाला मैच भी आपको वही देखने को मिल सकता है। तो हम नेट सौ सौ डेढ़ सौ के राउंड आपको शायद स्कोर देखने को मिल सकता है। बाकी वो डिपेंड करता है कि क्यूरेटर ने पिच थोड़ी बहुत चेंज करी हो, क्योंकि पिच आप चेंज कर सकते हो आजकल, क्योंकि काफ़ी मैचेस पहले यहाँ पे मैच हुए थे, तो ध्यान ध्यान रखने वाली चीज़ ये है। और बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे बारह बजे के आसपास मैच स्टार्ट होता है नजर आएगा। पिच एक्सपेक्टेड डेढ़ सौ के राउंड मान के चलते हो। पिच मैंने बता दिया आपको, मॉर्निंग के मैच फिर भी लो स्कोरिंग हो रहे हैं इवनिंग के मैचेस के कंपैरिजन में। बाकी अगर बात की जाए तो वेदर क्लियर है, रेन का कोई चांस नहीं है। बाकी अगर बात की जाए पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाली, उससे पहले अगर बात की जाए तो KHT की टीम ने अभी तक पांच मैचेस खेले हैं, जिसमें से टीम ने तीन मैच हारे और सिर्फ दो मैच अभी तक विन करे हैं। एक मैच में एक सौ छियासी मारे, एक में एक सौ पैंसठ मारे, एक में एक सौ चौवालीस मारे, एक में एक सौ।
मारे, एक में 139 मारे। तो कहीं ना कहीं लास्ट पाँच मैच देखोगे तो सिर्फ टीम ने दो बार ही डेढ़ सौ से ऊपर स्कोर किया है। बाकी पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो टीम की रहने वाली वो क्या रहने वाले हैं, यहाँ पे एंड्रे फ्लेचर आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएगा, जो कि वेस्ट इंडीज का बोल सकते हो कि काफ़ी अच्छा ओपनर है और काफ़ी कंसिस्टेंट प्लेयर है, बट इन कंडीशन पे उतना आ, जैसे एशियन कंडीशन पे उतना बढ़िया नहीं खेल पाते, क्योंकि इनको स्पिनर्स को खेलना उतना पसंद नहीं है और स्पिनर के सामने ये हमेशा अपने घुटने टेक देते हैं जल्दी से। तो कहीं ना कहीं फ्लेचर ने फिर भी यहाँ पे एक हाफ सेंचुरी स्कोर किया, एक में पैंतालीस मारे और बाकी तीन मैच में कुछ खास कंट्रीब्यूशन रहा नहीं। इस वाले मैच में इंजर्ड हो गया था, बट फिर भी देखोगे तो उतना बुरा रहा नहीं फ्लेचर का, और फ्लेचर ने ठीक ठाक ही परफॉर्मेंस अभी तक करी है, दो तीन अच्छी इनिंग्स खेली है। बाकी अगर बात किया तो सेफ बनेगा, ओपनिंग करने आएगा, टीम में इंपॉर्टेंट बनेगा। बाकी सौम्य सरकार थोड़ा स्ट्रगल कर रहा है फॉर्म के साथ। बाकी आप मानोगे नहीं, आ, दो साल पहले तक अगर आप बांग्लादेश प्रीमियर लीग खेलते होंगे तो आपको पता होगा सौम्य सरकार कैप्टनसी की तक पिक रहता था। क्यों? क्योंकि एक तो एक अच्छी फॉर्म में हुआ करता है, दूसरा यहाँ पे मीडियम फास्ट बॉलिंग भी किया करता था, बट इस सीजन एक भी ओवर बॉलिंग नहीं करी है। तेरह रन, जीरो रन, एक रन, ये लास्ट तीन मैच की परफॉर्मेंस रही है। थोड़ा बैटिंग से स्ट्रगल कर रहा है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, थोड़ा ध्यान दे के चलना कि यहाँ पे आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए गेम चेंजर पिक बन सकता है, क्योंकि काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है इसको इंटरनेशनल लेवल का यहाँ पे सौम्य सरकार को। तो यहाँ पे गेम ग्रैंड लीग के लिए एक अच्छी पिक बनेगा। बाकी रोनी तालुकदार ने पहले मैच में हाफ सेंचुरी मारी, उसके बाद लगातार चार मैच में मान के चलो एक तरीके से फ्लॉप ही रहा है। राइट हैंड बैट्समैन है, आपके लिए ये भी एक ग्रैंड लीग के पिक बन सकता है, बहुत कम सिलेक्शन रेट है। ये टॉप ऑर्डर के बैट्समैन सौम्य सरकार और रोनी तालुकदार आपके लिए गेम चेंजिंग ग्रैंड लीग के पिक बनने वाले हैं। बाकी मुशफिकुर रहीम, ये लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, ये राइट हैंड बैट्समैन है, ये भी राइट हैंड बैट्समैन है। बाकी अगर बात किया मुशफिकुर रहीम विकेट कीपिंग करते नजर आएगा और उनकी टीम का सबसे कंसिस्टेंट बैट्समैन है। स्टार्टिंग के दो मैच में फ्लॉप रहा था, छः और ग्यारह मारे थे, बट उसके बाद लगातार अच्छी फॉर्म में नजर आया, चौवालीस नट आउट, चालीस रन और तैंतीस रन। तो तीन अच्छी इनिंग्स कंटिन्यूसली यहाँ पे रहीम खेल चुका है, इसलिए रहीम को अपनी टीम में आप डेफिनेटली पिक कर सकते हो। इवन आप चाहो तो वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो। रीजन ये है कि विकेट गिरेंगे तो वाइस कैप्टन विकेट कीपर है तो कहीं ना कहीं कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट मिल जाएंगे। और दूसरी बात की जाए तो लास्ट तीन मैच से यहाँ पे तीस चालीस तीस चालीस के अराउंड स्कोर करा, तो इंपॉर्टेंट बनेगा आपके लिए यहाँ पे रहीम टीम में एज अ प्लेयर। बाकी बात की जाए तो इंटरनेशनल लेवल का एक्सपीरियंस रहीम के पास बहुत ज़्यादा है और बड़ी बड़ी कंडीशन में मतलब जैसे जैसे जब भी बांग्लादेश की टीम को मुसीबत हुई है इसने टीम को जीत निकाला है मुसीबत से। बाकी यासिर अली के बारे में बात किया तो यासिर अली आपके लिए बोलूँगा तो आ, अच्छे परफॉर्मेंस है यासिर अली ने अभी तक करी है, बहुत लोग इग्नोर कर रहे हैं। अभी रिसेंट में बांग्लादेश जो न्यूजीलैंड गई थी टेस्ट मैच खेलने, उसमें टेस्ट मैच में भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस यासिर अली ने की थी, जो कि बांग्लादेश को मतलब न्यूजीलैंड जाके परफॉर्मेंस करना उतना ईजी नहीं रहता, कंडीशन अलग होती है, पिचेस बाउंसी होती है, फिर भी वहाँ जाके अच्छी परफॉर्मेंस करी है। तेरह रन, चालीस रन, तेईस रन और सत्तावन, ये लास्ट चार मैच की परफॉर्मेंस यहाँ पे यासिर अली की रही है। तो कहीं ना कहीं यासिर अली एक ऐसी कंसिस्टेंसी का बैटिंग कर रहा है जिसको आप डेफिनेटली एक ग्रैंड लीग की टीम में जरूर ट्राई कर सकते हो। इवन स्मॉल लीग में लेना चाहो तो ले सकते हो, बट थोड़ा बैटिंग ऑर्डर की वजह से मैं शायद उतना प्रेफर नहीं करूँगा। थोड़ा हमारे पास नाम बड़े बड़े हैं, अच्छे प्लेयर अवेलेबल, तो शायद इसलिए हम इसको उतना प्रेफर नहीं कर रहे। तो ग्रैंड लीग के लिए आप जरूर चाहो तो यासिर अली को ट्राई कर सकते हो। हाफ सेंचुरी करता है प्लस मीडियम वो मतलब बात करते हैं part time part time bowling भी कर लेते हैं यहाँ पे यासिर अली। तेईस रन मारे एक मैच में, चालीस मारे एक में, तेरह रन मारे अभी तक यहाँ पे यासिर अली ने।
बाकी अगर बात किया तिशारा परेरा इंपॉर्टेंट रहेगा, तीन से चार ओवर आपको डालते हुए नजर आएगा हर मैच में। अभी तक चार ओवर वैसे अपने कंप्लीट करे हैं और अभी तक देखोगे तो यहाँ पे सात विकेट निकाल चुका है यहाँ पे तिशारा परेरा सात मैचेस में और पाँच मैचेस में। और अभी तक बैटिंग से देखोगे तो छत्तीस रन की इनिंग, उन्नीस रन की दो इनिंग्स खेल चुका है और लोअर डाउन the order में बैटिंग करेगा। और दूसरी बात की जाए तो यहाँ पे डेथ ओवर से बॉलिंग कर सकता है, विकेट टेकर बॉलर है। कैप्टनसी के लिए देखा जाए तो one of the best pick रहने वाला है आपके लिए इस मैच में तिशारा परेरा, क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करने वाला है और श्रीलंका का प्लेयर है, इंटरनेशनल लेवल का बहुत तगड़ा एक्सपीरियंस है यहाँ पे तिशारा परेरा के पास। शिको के प्रसन्ना भी श्रीलंका का ही प्लेयर है, लेग स्पिन बॉलर है, बट पहले मैच के बाद उतनी अच्छी परफॉर्मेंस निकली नहीं है यहाँ पे। बैटिंग से तेईस रन मारे थे पहले मैच में, तीन ओवर डाले थे, एक विकेट लिया था। दूसरे मैच में दो रन मारे थे जहाँ चार ओवर बॉलिंग की थी, एक विकेट लिया था। तीसरे मैच में छह रन मारे जहाँ एक ओवर बॉलिंग करी, कोई विकेट नहीं मिला। तो लास्ट मैचेस से देखा जाए तो परेरा की परफॉर्मेंस कुछ अच्छी, प्रसन्ना की परफॉर्मेंस उतनी अच्छी रही नहीं है। स्टिल अगर आपको ट्राई करना है तो ये आपके लिए ग्रैंड लीग की एक रिस्की टीम में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में सेफ ऑप्शन नहीं है, ना कि मिनी ग्रैंड लीग में भी ट्राई मत करना। बाकी यहाँ पे बात किया मेहंदी हसन जो लास्ट मैच में बैटिंग में नीचे भेजा, ऊपर बैटिंग करने वापस आ सकता है क्योंकि स्टार्टिंग में कुछ मैचेस में ओपनिंग बैटिंग की, ओपनिंग नहीं बोलूँगा, ऊपर बैटिंग करी है। ध्यान रखना बांग्लादेश की जो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल टीम है उसमें खेलता है और अभी जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था उसमें भी गया था खेलने के लिए। ध्यान रखना दो दो मेहंदी हसन, एक मेहंदी हसन मिराज है, एक मेहंदी हसन और एक तीसरा है मेहंदी हसन राणा। चलो मेहंदी हसन राणा तो फास्ट बॉलर है, बाकी मेहंदी हसन मिराज और मेहंदी हसन ये दो प्लेयर्स हैं। तो मेहंदी हसन मिराज जो है वो वनडे और टेस्ट मैचेस खेलता है और ये मेहंदी हसन जो है सिर्फ टी ट्वेंटी खेलता है बांग्लादेश के लिए, तो इसलिए इस फॉर्मेट में काफ़ी अच्छा प्लेयर है। बाकी अभी तक उतनी अच्छी परफॉर्मेंस आई नहीं जितना बड़ा ये प्लेयर है और अभी तक देखोगे तो तीन चार ओवर हर मैच में अपने कंप्लीट करे हैं। ऑफ स्पिन बॉलर है, सिर्फ दो ही विकेट अभी तक निकाल पाया, बैटिंग से भी तीस और सत्रह की दो इनिंग्स और एक बारह रन की इनिंग खेल पाया। बट स्टिल बोलूँगा टीम में मिस करना बनता नहीं है क्योंकि कहीं ना कहीं एक अच्छा प्लेयर है और ऑलराउंडर है, चार ओवर कंप्लीट कर रहा है और लास्ट मैच में टीम ने नीचे भेजा था भले ही, बट ऊपर बैटिंग करने आ सकता है और इंपॉर्टेंट बनेगा। ग्रैंड लीग की टीम में वाइस कैप्टनसी भी कर सकते हो। फरहाद रेजा ने अभी तक अच्छी बॉलिंग करी है और भले ही कम ओवर डाल रहा हो बट डेथ ओवर से मैं विकेट निकाल के दे रहा है, दो विकेट यहाँ दो ओवर में, या फिर दो विकेट दो ओवर में, यहाँ तीन ओवर में एक विकेट, चार ओवर में एक विकेट, यहाँ चार ओवर डाले जहाँ कोई विकेट नहीं मिला। सिर्फ एक मैच ऐसा रहा जहाँ विकेट नहीं मिला, अदरवाइज अभी तक छः विकेट ले चुका है पाँच मैच में फरहाद रेजा। और एक ऑलराउंडर है, बैटिंग भी कंट्रीब्यूट कर सकता है बट अभी तक उतना चांस मिला नहीं, काफ़ी नीचे बैटिंग ऑर्डर है, फास्ट बॉलर है। बाकी यहाँ पे खालिद अहमद के बारे में अगर बात किया तो फास्ट बॉलर है, चार ओवर में तीन विकेट ले, लास्ट मैच में सिर्फ एक ही मैच खेला है, तो ध्यान रखना इस केस में आप खालिद अहमद को स्पेशल ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, इस इवन स्मॉल लीग में भी, क्योंकि इसका जो डोमेस्टिक में रिकॉर्ड है वो बहुत अच्छा रहा है। खालिद अहमद का इतना मौका Bangladesh Premier League T20 में मिला नहीं है, बट डोमेस्टिक का रिकॉर्ड यहाँ पे खालिद अहमद का काफ़ी बढ़िया है, तो इसलिए आप ट्राई कर सकते हो स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में। बाकी कमरुल इस्लाम रबी तो मिस मत करना टीम से, पहले मैच से अभी तक देखोगे तो परफॉर्मेंस अच्छी रही है। मैंने आपको पहले मैच में भी कहा था जब मैच टूर्नामेंट स्टार्ट हुआ था कि कमरुल इस्लाम रबी जो बांग्लादेश प्रीमियर लीग है इसका one of the most wicket taker, वो मोस्ट नहीं बोलूँगा, बेस्ट विकेट टेकर बॉलर है, बहुत विकेट निकालता है हर सीजन में। और अभी तक देखोगे तो तीन विकेट यहाँ, दो विकेट है, पाँच छः सात आठ नौ दस विकेट निकाल चुका है सिर्फ पाँच मैच में।
इवन आप इसे चाहो तो ग्रैंड लीग में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी जरूर ट्राई करना, क्योंकि पिच थोड़ा बॉलर को फेवर कर सकती है इन मैचेस में, आ, क्योंकि पिच तो ग्राउंड थोड़ा चेंज हुआ है। बाकी यहाँ पे बात की जाए तो डेथ ओवर्स में आपके लिए कमरुल इस्लाम रबी, तशारा परेरा, यहाँ पे फराद रेजा और खलीद अहमद बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। डेथ ओवर्स का मतलब होता है पंद्रह से बीस ओवर के बीच का स्लॉट जहाँ विकेट मिलने के चांस हाई रहेंगे। बेंच में है शरीफुल्ला जो सिर्फ एक मैच खेला है, ऑफ स्पिन बॉलर, तीन ओवर डाले एक विकेट मिला। तंजीद नौ और दो ओपनिंग करने आएगा अगर आएगा तो, अंडर नाइनटीन का प्लेयर है। नवीन उल हक जो अफगानिस्तान का मीडियम फास्ट बॉलर है, चार ओवर एक विकेट एक मैच में, एक मैच में चार ओवर में जीरो विकेट, कोई परफॉर्मेंस खास रही नहीं है अभी तक, टीम ने बाहर बिठाया बाद, बाद, दो मैचेस के बाद। बाकी सिकंदर रजा जो जिम्बाब्वे का बैट्समैन है, ऑलराउंडर है, फिर उसको एक मैच खिलाया पहला वाला जहां बाईस रन मारे और बाकी बॉलिंग नहीं करी सिकंदर रजा ने। ध्यान रखना सिकंदर रजा एक वो है ऑलराउंडर, एक फॉरेन प्लेयर भी है। जेकर अली विकेट कीपर है। नबील समद सिर्फ एक मैच खेला है, जहाँ दो ओवर डाले एक विकेट लिया, left arm orthodox spin bowler है। शुवो उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। बाकी इंपॉर्टेंट बारे प्लेयर बात की जाए तो यहाँ पे आपके लिए फ्लैचर बनेगा, रहीम बनेगा, यासिर अली है, परेरा है, मेहदी हसन है, रेजा है। ये दो बॉलिंग में आप खासकर से कमरुल इस्लाम रबी। ग्रैंड लीग में इन दोनों को मिस मत करना, जैसे खासकर से सरकार को और यहाँ पे नीचे सेकू के प्रसन्ना को। बाकी एस वाई एल की टीम के बारे में बात किया, चार मैच अभी तक खेले जहाँ सिर्फ एक मैच विन करा है और तीन मैच हारे हैं। इनका परफॉर्मेंस कुछ खास अच्छा नहीं चल रहा। एक सौ छियासी पे छः, एक सौ पचहत्तर पे पाँच, एक सौ एक एक सौ एक पे तीन और छियानवे पे दस है लास्ट तीन मैच की परफॉर्मेंस इनकी, लास्ट चार मैच की परफॉर्मेंस रही है इनकी। स्टार्टिंग के दो मैच एक सौ सौ के आसपास रहे थे, बाकी लास्ट दो मैच इनके काफ़ी अच्छे रहे थे। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो यहाँ पे टीम का ये है कि एक प्लेयर अगर चलता है, बड़ी इनिंग खेलता है, तब जाके अच्छा टीम स्कोर करते हैं। जैसे कि एक मैच में यहाँ पे लिंडन सिमंस ने सेंचुरी लगाई तो टीम ने ज़्यादा अच्छा स्कोर किया, और बाकी लास्ट मैच में अनामुल और इंग्राम ने मारे तो जाके स्कोर किया। अदरवाइज अगर इनके टॉप के दो तीन विकेट जल्दी गिर जाए तो टीम के पास उतना डेप्थ नहीं नज़र आ रही जो यहाँ पे बड़ा स्कोर कर सके। और इनके पास थोड़ी दूसरी दिक्कत ये है, इनके पास डेथ ओवर्स में बॉलिंग के भी थोड़ी दिक्कत है, इनकी बॉलिंग थोड़ी वीक मुझे नज़र आती है। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे अभी तक टीम ने चार मैचेस में तीन मैच हारे, एक मैच जीते हैं। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाले हैं, यहाँ पे लिंडन सिमंस आपको ओपनिंग करते नजर आएगा, वेस्ट इंडीज़ का प्लेयर है, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है और टी ट्वेंटी से फॉर्मेट के लिए तो इंपॉर्टेंट बन भी जाता है क्योंकि इसको एक्सपीरियंस है इन कंडीशंस में खेलने का, क्योंकि I P L बहुत खेल चुका है यहाँ पे और यहाँ पे मतलब एशियन कंडीशंस में, और टी ट्वेंटी का एक परफेक्ट प्लेयर है और यहाँ पे हमेशा टी ट्वेंटी में ओपनिंग करता है, एक सेंचुरी स्कोर कर चुका है। तो कहीं ना कहीं आपके पास स्मॉल लीग में वाइस कैप्टनसी की पिक रहने वाला है Lendl Simmons, right hand batsman है। अनामुल के बारे में अगर बात की जाए तो <clears throat> wicket keeper है, अठहत्तर, अट्ठारह, पैंतालीस और तीन, ये लास्ट तीन मैच की चार मैच की परफॉर्मेंस रही है और जिसमें चार में से दो मैच में अच्छी बैटिंग करी। और ध्यान रखना विकेट कीपर है तो कैचिंग स्टंपिंग के भी पॉइंट मिलेंगे, तो कहीं ना कहीं अनामुल आपके लिए एक सेफ ऑप्शन बन जाता है।
Then Ingram इन कंडीशन में उतना फेवरेट तो नहीं है, बट स्टिल ऐसा प्लेयर है जो वर्ल्ड वाइड ऐसा कोई टूर्नामेंट ना रहा हो, शायद ये लीग नहीं रही है जो ना खेला हो। ये बिग बैश खेल चुका है, आईपीएल खेल चुका है, टी ट्वेंटी ब्लास्ट खेल चुका है, इवन शायद मुझे लगता है कैरिबियन प्रीमियर लीग भी खेल चुका है। तो यहाँ पे world wide T twenty league का एक्सपीरियंस है यह खेलने का इंग्राम को। पचास रन, जीरो रन, इक्कीस रन और बीस रन लास्ट चार मैच की परफॉर्मेंस यहाँ पे कॉलिन इंग्राम की रही है। लेफ्ट हैंड प्लेयर है और ध्यान रखना यहाँ पे <clears throat> वैसे अफ्रीकन प्लेयर है, पहले अफ्रीका के लिए इंटरनेशनल लेवल पे खेल चुका है और काफ़ी सेंचुरीज भी स्कोर कर चुका है, तो इसलिए आप लेना चाहो तो ले सकते हो। बट शायद मुझे लगता है पिच चेंज हुई है, कंडीशन चेंज है, तो शायद उतना फेवरेट ना रहा इस मैच में। बाकी यहाँ पे मिथुन के बारे में बात किया तो सात, सोलह, सत्रह और पाँच लास्ट तीन पाँच चार मैच की परफॉर्मेंस मिथुन की रही है। अच्छा प्लेयर है, इन कंडीशन में अच्छा कर सकता है, बट अभी तक टूर्नामेंट है बिल्कुल फ्लॉप रहा है। राइट हैंड बैट्समैन है और बांग्लादेश के लिए इंटरनेशनल लेवल पे खासकर से वनडे फॉर्मेट में खेलता है। बाकी यहाँ पे बात की जाए बोपारा है, fast bowler, medium fast bowler, छोटे रन अप से बॉल डालता है। सोलह रन, तेरह रन मारे हैं और एक रन सत्रह रन लास्ट चार मैच की परफॉर्मेंस रही है। बाकी लास्ट दो मैच से बॉलिंग भी कर रहा है, जहाँ लास्ट मैच में चार ओवर में एक विकेट लिया और यहाँ पे तीन ओवर में जीरो विकेट उससे पहले। तो आप चाहो तो इस बॉलिंग में इसलिए ले सकते हो कि बॉलिंग कर रहा है, बट ध्यान रखना स्टार्टिंग के दो मैच में बॉलिंग नहीं करी तो कहीं ना कहीं बॉलिंग कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता, रेगुलर बॉलर नहीं है, बट आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। बाकी है मोसादेक हुसैन कैप्टन है, दूसरी बात ऑफ स्पिन बॉलर है, तो हर मैच में दो से चार ओवर कर रहा है और अभी तक देखोगे तो चार विकेट निकाल चुका है चार मैच में। और बैटिंग से देखोगे तो यहाँ पे जीरो तेरह तीन ये परफॉर्मेंस सही है। बैटिंग से उतना कंट्रीब्यूशन अच्छा रहा नहीं है कि थोड़ा बैटिंग ऑर्डर नीचे हो जाता है, अदरवाइज अच्छा बैट्समैन है और अच्छा ऑलराउंडर है। मोसादेक मैं इस कंडीशन में मिस नहीं कर सकता। Alauddin Babu medium fast bowler है, दो ओवर एक विकेट, एक ओवर जीरो विकेट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मुख्तर अली को मुझे नहीं पता टीम यूटिलाइज क्यों नहीं कर रही, क्योंकि डेथ ओवर से बहुत अच्छी बॉलिंग करता है, विकेट टेकर बॉलर है, मीडियम फास्ट बॉलर अभी तक आठ रन मारे हैं। बॉलिंग से देखोगे दो ओवर एक विकेट, एक ओवर जीरो विकेट, दो ओवर जीरो विकेट, सिर्फ एक ही विकेट टूर्नामेंट में ले पाया, तो इसलिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं, टीम उतना यूटिलाइज नहीं कर रही बॉलिंग में। सुहाग गाजी के बारे में बात की जाए तो अभी तक टीम ने पाँच विकेट, सुहाग गाजी ने चार मैचेस से पाँच विकेट लिए। ऑफ स्पिन बॉलर है, इवन बैटिंग भी कर लेता है और इसका टेस्ट में रिकॉर्ड है, सेम मैच में इसने हैट्रिक और सेंचुरी मारी हुई है, जो कि आज तक रिकॉर्ड है। ध्यान रखना टेस्ट मैच इसमें इसके नाम एक स्पेशल रिकॉर्ड है सुहाग गाजी के। बाकी है तास्किन अहमद, इनकी टीम का सबसे बेस्ट और फास्ट मीट मतलब बोलूँगा तो सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर रहेगा। आपने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इसी देखा होगा इसको खेलते हुए लास्ट अभी जो हुआ था लास्ट ईयर, उसमें अभी तक देखोगे तो इस टूर्नामेंट अभी तक यहाँ पे चार मैचेस से पाँच विकेट लेता है तस्कीन अहमद। ध्यान रखना हर साल बांग्लादेश प्रीमियर लीग में एक मैच जरूर जाता है जहाँ तास्किन चार विकेट लेता है, तो एक मैच चार विकेट वाला इसका पेंडिंग है, तो इसलिए कहीं ना कहीं इसको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी जरूर ट्राई करता रहना स्पेशल ग्रैंड लीग में। ध्यान रखना यहाँ पे तस्कीन अहमद को। Sanjamul Islam left arm orthodox spin bowler अभी तक तीन मैचेस खेला जहाँ एक भी विकेट नहीं मिला है और बॉलिंग दो से तीन ओवर करा, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। डेथ ओवर से आपके लिए तस्कीन अहमद और मुख्तर अली बॉलिंग कर सकते हैं पंद्रह से बीस ओवर के बीच में। बेंच में नजमुल इस्लाम ध्यान रखना, अगर आता है तो इनकी टीम की बॉलिंग थोड़ी स्ट्रांग बन सकती है, क्योंकि दो मैचेस के बाद ये नहीं खेला है। रीज़न आई थिंक नहीं पता क्यों नहीं खेला, मे बी कोविड पॉजिटिव हो सकता है या फिर इंजरी हो सकती है, तो कुछ भी हो सकता है। प्लेइंग इलेवन आती है, अगर प्लेइंग इलेवन में दिखे तो डेफिनेटली टीम टीम में ले सकते हैं यहाँ पे नजमुल इस्लाम को। बाकी चार ओवर चार ओवर अभी तक दो मैचेस में सात विकेट ले चुका है।
इवन इस कंडीशन में अगर आए तो ग्रैंड लीग में वाइस कैप्टनसी भी कर सकते हो। कैसरिक विलियम वेस्ट इंडीज़ का फास्ट बॉलर है, अभी तक एक ही मैच खेला है, पहला वाला जहां दो ओवर बॉलिंग करी तो कोई विकेट नहीं मिला था। कपाली तो 2003 से खेलते हुए देख रहा हूँ, छः रन मारे लास्ट मैच में जहाँ एक ओवर बॉलिंग करी कोई विकेट नहीं मिला। लेग स्पिन बॉलिंग करता है। बाकी नदीफ चौधरी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। थॉमस वेस्ट इंडीज़ का प्लेयर है, wicket keeper. Al Amin Hossain fast bowler है, 2016 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आपने खेलते हुए देखा होगा। जुनैद हुसैन लेग स्पिन बॉलर है। बाकी जो नीचे प्लेयर है वो इतने इंपॉर्टेंट मेरे लिए नहीं रहने वाले, ठीक है। बाकी इंपॉर्टेंट बोलोगे तो मेरे लिए जो बनने वाले हैं यहाँ पे वो बनेंगे यहाँ पे Lendl Simmons, Anamul, Ingram, grand league में बोपारा, स्मॉल लीग में हुसैन। बॉलिंग में इनकी टीम से सिर्फ दो ही इंपॉर्टेंट होंगे, गाजी और तास्कीन। ध्यान रखना है सेम टीम को आप किसी अदर ऐप में भी यूज़ कर सकते हो। डेफिनेटली यहाँ पे कुछ रीजंस की वजह से मैं अदर ऐप्स की टीम नहीं दे पा रहा, मतलब टीम मतलब उन ऐप्स को शो नहीं कर पा रहा, अदरवाइज सेम टीम को लगा सकते हो, ऐसे कोई इशू नहीं है। इस मैच में तो खास करके कोई इशू वैसे भी आने वाला, अगर आता भी है तो मैं आपको टेलीग्राम पे वैसे ही बता देता हूँ कि इस टीम में इस प्लेयर को ले लेना, या फिर मैं आपको टीम दे भी देता हूँ, ठीक है। तो ध्यान रखना इस चीज़। बाकी स्मॉल लीग की टीम ये सकते हैं, इसमें ज़्यादा चेंज आप कर सकते हो। मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए स्मॉल लीग की टीम जो रहेगी वो ये रहने वाली है। इसमें क्या है कि मैंने लिया अनामुल हक को, रहीम को, और ग्रैंड लीग में अगर बहुत ज़्यादा रिस्क ले सकते हो क्योंकि आउट ऑफ फॉर्म है यहाँ पे मिथुन, तो इसलिए इतना इंपॉर्टेंट वैसे है नहीं स्मॉल लीग में। बट ग्रैंड लीग की एक रिस्की टीम जिसमें बहुत रिस्क ले सकते हो उसमें ट्राई कर सकते हो क्योंकि अच्छा बैट्समैन है बट अभी फॉर्म में नहीं है। बाकी मैंने लिया यहाँ पे फ्लैचर, सिमंस और यहाँ पे मोसादेक को, ठीक है। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे इंग्राम को जरूर ट्राई कर सकते हो, खासकर से स्मॉल लीग में। ग्रैंड लीग में आपको सरकार और तालुकदार को ट्राई करना है। और स्मॉल लीग के लिए आपका एक और ऑप्शन है वो यासिर अली चौधरी, जो कि इनफॉर्म प्लेयर है, और ग्रैंड लीग के लिए बनता है यहाँ पे रवि बोपारा। तो फिलहाल मैं तीन स्मॉल लीग में इनके जा रहा हूँ, मोसादेक, इंग्रा और ये पे सिमंस और फ्लेचर। बाकी मैंने गाजी को लिया, यहाँ पे परेरा को लिया, मेहंदी हसन को लिया है। बाकी जिस मेहंदी हसन की फोटो बनी वाला मेहंदी हसन नहीं, दूसरा मेहंदी हसन मैं आपको पहले ही ऑलरेडी बता चुका हूँ। ये मेहंदी हसन मिराज की फोटो है, बट ये मेहंदी हसन दूसरा वाला है, तो मेहंदी हसन मिराज नहीं है ये। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे शीखू के प्रसन्ना के बारे में बात की जाए तो ये ग्रैंड लीग की पिक बनता है, बाकी और कोई इतना इंपॉर्टेंट बनेगा नहीं। बाकी मैंने लिया फरहाद रेजा को, यहाँ पे लिया ता, तास्किन अहमद को और कामरुल इस्लाम को। आप चाहो तो यहाँ पे फरहाद रेजा की जगह खालिद अहमद के जा सकते हो, जो कि एक फ्रंट लाइन लीड बॉलर है, ज़्यादा ओवर करेगा रेजा के कंपैरिजन में। बट रेजा क्या है कि डेथ ओवर से बॉलिंग करेगा, प्लस विकेट टेक वो बैटिंग भी कर लेता है। बैटिंग अभी तक फिलहाल करी नहीं है। बाकी नजमुल इस्लाम अभी तक दो मैच के बाद खेलेंगे, अगर आता है तो जरूर लेना टीम में। बाकी और देखोगे तो कोई इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पे। फिलहाल मैं जा रहा हूँ कैप्टनसी में दूंगा यहाँ पे आ, परेरा को वाइस कैप्टनसी में दे रहा हूँ, लिंडन सिमंस को आपके पास वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी का ऑप्शन जो रहने वाला है उसमें रहेगा आपके पास यहाँ पे मेहंदी हसन और रहीम, इनको ट्राई कर सकते हो। ग्रैंड लीग की टीम वन के बारे में अगर बात करें तो ग्रैंड लीग की टीम वन मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ये रहने वाली है।
ग्रैंड लीग की टीम टू ये रहेगी। यहाँ मैंने बॉलर्स को कैप्टनसी कैप्टनसी दी दोनों टीम के अपने मेन बॉलर्स को। ग्रैंड लीग की टीम थ्री ये रहेगी। बाकी small league plus grand league की जो फाइनल अपडेटेड टीम होगी वो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। उसका लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा। जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। अब आते हैं बाई की पिक के ऊपर। बाई की पिक के ऊपर क्या है कि मैं बताता हूँ, ये चार ओवर डालेगा, चार ओवर ये डालेगा, चार ओवर ये डालेगा, प्लस बैटिंग करेगा। परेरा चार ओवर प्लस बैटिंग करेगा, रेजा दो से तीन ओवर प्लस पाँच दस रन मार सकता है। तो चार ओवर में एटलीस्ट दो विकेट एक्सपेक्ट करता हूँ मैं कमरुल इस्लाम रबी से, तो चालीस पॉइंट हो जाएंगे तो हमें प्रॉफिट हो सकता है। बाकी तस्कीन से भी दो विकेट प्लस एक कुछ रन एक्सपेक्ट करता हूँ, इसलिए हमें ये प्रॉफिट दे सकता है। मेहंदी हसन से भी एक या दो विकेट प्लस बैटिंग से कुछ कंट्रीब्यूशन एक्सपेक्ट करता हूँ, इसलिए ये प्रॉफिट दे सकता है। एक आधा कैच सब कर सकते हैं। परेरा यहाँ पे चार ओवर में अगर दो विकेट भी निकाल जाए और यहाँ पे बैटिंग से दस पंद्रह रन भी कर जाए, प्रॉफिट दे सकता है। रेजा जिस तरीके से बॉलिंग कर रहा है, हर मैच में विकेट निकाल रहा है, एक या दो विकेट निकाल जाए तो हमें प्रॉफिट दे सकता है। इसलिए मीडियम पाँच मेरी बाई के पिक रहने वाले इस मैच में, तो इन पांचों मीडियम इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं और कहीं ना कहीं पिच जो है वो इतना आज थोड़ा बॉलर्स को फेवर कर सकती है। तो मिलते हैं फाइनल टीम में टेलीग्राम पे, और टेलीग्राम चैनल जरूर ध्यान से ज्वाइन कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटी द्वारा, ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले जब भी वीडियो अपलोड करूँ। मिलते हैं फिर फाइनल टीम में टेलीग्राम। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।